जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नई Harrier की जो है प्राइसिंग आ चुकी है और मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, जब नई Harrier की प्राइसिंग आएगी तो मैं एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा कि पुरानी Harrier लेने पर मेरा कोई बेनिफिट हुआ है या नहीं हुआ है या लॉस हुआ है, ठीक है। तो इस वीडियो पे जो है मैं आपको ज़रूर बताने वाला हूँ कि मेरा फ़ायदा हुआ है तो कितने का हुआ है। लेकिन वो चीज़ से पहले पिछले वीडियो के बारे में मैं कुछ बात करना चाहता हूँ, जहाँ पर को मैंने गाड़ी के फिट एंड फिनिश पे एक आवाज़ उठाई थी, लेकिन कुछ कमेंट ऐसे आए जो कि मुझे ही जो है काफ़ी भरा बुला कहने लग गए थे, ठीक है। तो उस पर उसका जवाब देना वीडियो बना के बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। और कमेंट करके आप भी वीडियो को देखिएगा पूरा, जो चीज़ मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि मैं सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि मैं सही हूँ, ठीक है। आप लोगों की राय भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है, वहाँ से जो है सारी चीज़ें क्लियर होती हैं, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटी सी कहानी आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। एक टीचर था और टीचर को जो है सभी लोग पसंद करते थे, कहते थे ये बहुत ही अच्छा टीचर है, बच्चे भी बहुत पसंद करते थे कि ये बहुत बढ़िया टीचर है, क्या पढ़ाते हैं। लेकिन वो टीचर कर क्या रहा था, टीचर जो है बच्चों को धोखा दे रहा था, ठीक है। कैसे दे रहा था बच्चों को धोखा? धोखा देना बहुत आसान होता है टीचर्स के लिए, ठीक है। वो सिर्फ अच्छे अच्छे चैप्टर पढ़ा रहा था, वो बच्चों को वही चैप्टर पढ़ा रहा था जो उसको आते हैं। वो बच्चों को वो चैप्टर नहीं पढ़ा रहा था जो टफ है, जो कठिन है, जहां पर ज़्यादा मेहनत करनी है। तो बच्चे कहते हैं सर का पढ़ाया हुआ तो सब समझ में आ रहा है, सर तो बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, बच्चे अनभिज्ञ थे सिलेबस से। लेकिन जब एग्जाम होता है तो बच्चों के 50% ही नंबर आते हैं। तब बच्चों को समझ में आता है कि 50% पेपर तो ऐसा आया था जो कि सर ने हमें पढ़ाया ही नहीं। तो यहाँ पर को यही कहानी है, समझे आप। टाटा को जो चीज़ उनके पास है उस पर तो वो मास्टर है। देखिए उस टीचर को क्या करना चाहिए था, उसको घर में बैठ के होमवर्क करना चाहिए था और होमवर्क करने के बाद जो है खुद से उसको पढ़ के बच्चों को पढ़ाना चाहिए था। लेकिन टीचर ने क्या करा, ना घर पे पढ़ा, उल्टा उसको उन चैप्टर को बोला कि ये चैप्टर तो है ही नहीं आपके सिलेबस में। तो वैसे ही कहीं पर को बहुत अच्छा है। देखिए पिछले वीडियो पे लोग मुझसे कह रहे थे कि आप जो है टाटा को बदनाम कर रहे हैं, ठीक है, टाटा जैसी इतनी बढ़िया गाड़ी बना रहा है और आप ये बात कर रहे हैं। और कुछ लोग ऐसे थे जो कह रहे थे कि टाटा में ये इश्यूज हैं, और कुछ ऐसे भी निकल गए जो कह रहे थे कि मेरी Harrier में है, ठीक है। आई बात समझ में? तो यहाँ पर को टाटा को भी क्या करना चाहिए, टाटा को जो है अपना होमवर्क करना चाहिए और इन सारी चीज़ों में सुधार करना चाहिए। फिट एंड फिनिश, आवाज़ें आना गाड़ी में से, जो छोटे छोटे पार्ट्स हैं वो ख़राब हो जाना, refinement of petrol engine of Nexon, इन सारी चीज़ों पे काम करना चाहिए, क्योंकि बाकी चीज़ों पे तो वो मास्टर बन चुका है, इसीलिए गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा बिक रही हैं, बिल्ड क्वालिटी या फिर सारी चीज़ों में। और हम चाहते हैं, हम खुद दिल से चाहते हैं। देखो अगर मुझे टाटा पसंद नहीं होता या टाटा की गाड़ियाँ पसंद नहीं तो मैं खुद क्यों खरीदता दो दो गाड़ियाँ।
बट दिल से हम ये भी चाहते हैं कि ये जो इश्यूज हम लोगों को सहने पड़ रहे हैं ज़बरदस्ती के, वो ना सहने पड़े, ठीक है। अब मैं अपनी बात कर लेता हूँ। काफ़ी लोग मुझसे कहते हैं यार तू यही डिजर्व करता था, किसी ने एक कमेंट करा था तेरी गाड़ी में ऐसी होना चाहिए, ठीक है। किसी ने ये कमेंट करा कि भैया मैं बार बार अलग अलग बातें बोलता हूँ, ठीक है, उसका आंसर दे रहा हूँ मैं आपको। देखिए चैनल जो है ना हमारा, वो थोड़ा सा अलग है। और चैनल पे आप देखोगे, आप बड़े यूट्यूबर्स को देखोगे, रिव्यूअर्स को देखोगे, उनको कंपनी गाड़ी देती है, ठीक है, कंपनी गाड़ी देती है, वो कुछ घंटे चलाते हैं, उसी में जो कुछ वो फील करते हैं उसके बाद वो उसका वीडियो बना देते हैं, या वो किसी और की गाड़ी पे बात करते हैं। लेकिन मैं जो है, मैं अपनी गाड़ी पे बात करता हूँ। और ये जो इश्यूज आते हैं ना, इसको कोई भी व्यक्ति एक दिन एक घंटे चला के नहीं पता कर सकता। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए, सबसे पहले YouTube पे आप अगर सर्च कर लेंगे डेट वाइज, मैंने बताया था कि नेक्सॉन जो है 20 तक का भी माइलेज दे पाती है, और प्रूफ करके भी दिखाया था। उसके बाद काफ़ी लोगों को उसका बेनिफिट भी मिला। आप अगर जो है सर्च करके देख लीजिएगा और वीडियो की डेट देख लीजिएगा। उसके बाद मैंने भी X U V three double O ली, लेकिन लेने से पहले मैंने भी काफ़ी रिसर्च करी, लेकिन किसी ने ये नहीं बताया कि इसका लिंक रॉड में दिक्कत होती है, बार बार आवाज़ करता है, ठीक है। ये इश्यूज अगर आप सर्च करेंगे तो किस में मिलेगा, Ntt cars में मिलेगा, और प्रूफ के साथ, इवन सर्विस सेंटर वालों के मुंह से भी बुलवाया है, ठीक है। वहाँ पर आप जाएंगे देखेंगे उनने चेंज कराया, सब कुछ है उसमें। उसके बाद जब मैं Harrier ले रहा था, मैंने यूट्यूब पे सर्च करा भर भर के, मैं भी आप में से एक हूँ, लेकिन मुझे कहीं पर भी ये नहीं मिला कि इसके दरवाजों से ऐसी आवाज़ आती है। लेकिन अब वो है, क्यों है? क्योंकि मैंने उस पर वीडियो बना के अब डाला है कि देखो ये भी आवाज़ है। तो होगा क्या, कोई व्यक्ति जब गाड़ी में, आप आजकल ऑब्वियसली कोई शोरूम पे तो जाता नहीं है गाड़ी देखने, सब कुछ यूट्यूब पे देख लेते हैं लोग। जब कोई इस गाड़ी पे रिसर्च करेगा तो वो ये सारे इश्यूज को भी चेक करेगा जब अपनी पीडीआई करने जाएगा। अगर वो थ्री डबल ओ जाएगा तो जरूर बात करेगा लिंक रॉड की, अगर उसने मेरा वीडियो देखा होगा, ठीक है। अगर वो नेक्सॉन लेने जाएगा तो वो इंजन का रिफाइनमेंट जरूर चेक करेगा कि वो इस चीज़ को लेना चाहेगा कि नहीं लेना चाहेगा, इतनी आवाज़ वो सहन कर सकता है या नहीं कर सकता है या इग्नोर कर सकता है। बट ये चीज़ें मुझे नहीं मिल पाई यूट्यूब में, इसलिए मैंने यूट्यूब में डाला है। आप देखिए, मैं एक मैच्योर पर्सन हूँ, इतना मुझे भी पता है कि अगर मैं ऐसी बात बोलूँगा तो लोग कहेंगे यार अभी तक तो ये गाड़ी की तारीफ कर रहा था, लेकिन उसके बाद ये बुराई करने लग गया, ये पलट जाता है, ठीक है। इतना दिमाग में आप लोगों के पास कमेंट करने का दिमाग है इतना कि मैं पलट जाता हूँ ये कहने के लिए, लेकिन मेरे पास नहीं होगा क्या इतना दिमाग, आप खुद सोचिए। लेकिन मैं ये क्यों कर रहा हूँ?
ताकि और बहुत ज़्यादा अर्निंग भी नहीं होती है इन वीडियोस से। आप यहाँ पर को देखेंगे कितने व्यूज़ आए हैं, जो कल का परसों का वीडियो डाला था तीन हज़ार व्यूज़ आए हैं, ठीक है, और तीन हज़ार लोगों ने ही देखा है, उसमें से भी कितने Harrier वाले उसमें निकल गए, आप कमेंट में देखेंगे दो तीन Harrier वाले उसमें निकल गए जिनकी गाड़ी में ऑलरेडी ये इशू था, और उन लोगों ने क्या लिखा है उसमें कि आप जो है कंपनी पे जो है नोटिस भेज दीजिए, मैंने भी ऐसी गिरा तब जाके ठीक हुआ। अब आप ये देखिए तीन हजार में तीन लोग निकले हैं, तो सौ हजार में कितने निकलेंगे, एक लाख व्यूज अगर आ गए तो सौ लोग तो निकल ही जाएंगे ना, और उसमें से भी सारे Harrier ओनर्स नहीं है उतने उतने व्यूज में से। वैसे ही लिंक रॉड वाला जो मैंने वीडियो डाला था उसमें भी लोगों ने कहा देखो अभी इसने थ्री डबल ओ की तारीफ करी। देखिए जिस डिपार्टमेंट में अच्छी होगी, अगर मैं उस डिपार्टमेंट का वीडियो बना रहा हूँ, अगर मैं पावर रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ तो मैं तारीफ करूंगा ही, अगर मैं माइलेज रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ माइलेज अच्छा मिल जाएगा तो मैं तारीफ तो करूंगा ना। लेकिन अगर मैं फिट एंड फिनिश के इशू में करूंगा या थ्री डबल ओ में मैंने जैसे लिंक रॉड वाले में बनाया वीडियो, तो मुझे उसमें कमी लगी तो मैं उसकी बुराई करी। अब कमी है तो है, मैं आंख बंद तो नहीं कर सकता ना कि कमियों को छोड़ दूं और सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव बोलूं, आप खुद बताइए, ठीक है। तो वही वाली बात है जैसा मैंने बोला कि भैया इशू है तो है। अब लिंक रॉड वाले पे अगर बात करेंगे हम तो बंदा देखेगा यार कि गाड़ी में है तो नहीं, बात करेगा वहां पर इस चीज के बारे में। और ये प्रूवन है, ये जितनी बात मैं प्रूवन की बात मैं अगर मैं कहूँ कि आज तक पिछले दो साल में मैंने जितने वीडियो बनाए कोई एक वीडियो को गलत साबित कर दीजिए। जो लोग कमेंट करते हैं मेरे चैनल पे, मैं उनको ओपन चैलेंज कह, कह रहा हूं कि आप मेरे पिछले दो साल के वीडियोस में से एक वीडियो निकाल लो और कहो कि ये गलत कह रहा है। सिर्फ कहने से नहीं होगा, प्रूफ करना पड़ेगा। आप प्रूफ करके दिखा दीजिए कि मैंने गलत कहा कहीं पर भी। अब बात करते हैं कि मेरे कितने पैसे बचे हैं पुरानी वाली Harrier लेने पर, या कुछ भी नहीं बचा है मेरे पास, ठीक है, और या मैंने चालाकी दिखा के मेरा फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ, इस पे बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए गाड़ी मैंने ली थी एक्सजेड प्लस ए, क्लियर, और इसके ऊपर एक ऑप्शनल मॉडल ही आता है जिसमें कि एडास होता था, क्लियर। तो अभी जो वेरिएंट इन्होंने कर दिए हैं, फियरलेस प्लस जो है आपका टॉप मॉडल है और उसके नीचे फियरलेस है। तो एक्सजेड प्लस ए को जो है मैं मानता हूँ सेकंड टॉप, और इधर जो अपना फियरलेस है उसको भी सेकंड टॉप मानते हैं। वो मानते हैं कि वो कर ही दिया है टाटा ने फियरलेस मॉडल को, ठीक है। तो फियरलेस मॉडल जो है करीब आपको जो ऑन रोड पड़ने वाला है वो पड़ने वाला है साढ़े अट्ठाईस के आसपास, ठीक है, तो Price hike जो मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे कहीं ज़्यादा हो गया। करीब तीन लाख रुपए के आसपास जो है इस गाड़ी पे मेरे बचे हैं। क्लियर? अब तीन लाख रुपए में जो फीचर है, क्योंकि मैं टॉप की बात नहीं कर रहा हूँ, जो पीछे से बूट इलेक्ट्रिक टेल गेट जो है आपका गेस्चर से खुलना और भी कई चीज़ें जो है वो फियरलेस प्लस मॉडल पे मिलने वाली है। इस चीज़ को ध्यान में रखना। जो मेन चेंजेस हुए हैं वो आपको मिलने वाले हैं फियरलेस प्लस मॉडल पे, जो कि तीस के आसपास पहुंच जाएगा। ठीक है, साढ़े उनतीस, अलग अलग स्टेट पे डिपेंड करता है, लेकिन मैं साढ़े उनतीस से तीस कहता हूँ। तो फीचर भी जो है बहुत ज़्यादा चेंजेस मुझे नहीं मिले हैं गाड़ी में। एक एडास जो है फियरलेस में भी आ रहा है, लेकिन मैं पहाड़ों पे रहता हूँ तो एडास वाली गाड़ी मेरे लिए यूजलेस है। क्लियर? क्योंकि एडास के चक्कर में अगर हम चले तो भाई खाई में गिर जाएंगे। क्लियर? तो एडास का फीचर हमारे लिए पहाड़ों पे हर दस मीटर पे यहाँ पे मोड़ होता है, इस तरीके से मैं आपको बता देता हूँ। बाकी जो है जो फीचर्स हैं उसमें सिर्फ एक इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग जो है ऐड हुआ है, जिसको मैं मिस कर रहा हूँ। बट तीन लाख रुपए बचने के बाद मैं ज़्यादा मिस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि मैं बहुत से यूट्यूबर्स से भी जुड़ा रहता हूँ, अपने जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं, तो उनसे मेरी जब बात हुई तो उनसे ने यही कहा कि उतना कुछ खास जो है इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग फील नहीं हो रहा है, बट आसान हुई है गाड़ी चलाना, तो वो उतनी ताकत तो अपने हाथों में है कि हम मोड़ काट लेते हैं इससे आराम से। और ये मतलब सही बिहेव कर रहा है पहाड़ों पे, मतलब है तो मतलब ऐसा नहीं कहूँगा कि मैं नया वाला स्टीयरिंग जो है वो बुरा है, इससे तो अच्छा ही है नया वाला, बट स्टिल अगर मैं उस गैप को देखूं मनी का तो शायद मुझे सही लगा है और मैं शायद खरीद भी नहीं पाता, क्योंकि मैं लास्ट अपनी लिमिट तक गया था, उससे ऊपर मैं खरीद भी नहीं पाता। और मुझे इतनी महंगी गाड़ी में कुछ भी बाहर से नहीं करवाना था, इवन बीस लाख की गाड़ी में भी नहीं करवाना है। तो यहाँ पर को आपको एक चीज़ और एक टिप दे देता हूँ कि अगर बीस बाईस लाख तक जा रहे हो तो फिर टॉप मॉडल को ही देखना, क्योंकि जब आप बीस बाईस लाख तक पहुँच जाते हो तो फिर टॉप मॉडल लेने में ही फ़ायदा है, बाहर गाड़ी खुलवाने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप काफ़ी इंसिडेंट्स देख पाते हैं, कभी गाड़ी में आग लग जाती है, कभी कुछ। हाँ, सस्ती गाड़ियाँ ले रहे हैं, बेस मॉडल ले रहे हैं, तो फिर यार फिर तो लगाना ही पड़ेगा, वो एक मजबूरी हो जाती है। तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया है कि कहाँ जाके किस तरीके से जो है आपको मॉडिफिकेशन कराना है। और एक यही रीज़न था कि एक्सयूवी मुझे बहुत पसंद थी, लेकिन उसका ए एक्स फाइव मैंने नहीं खरीदा, चौबीस के आसपास पड़ रहा था वो, क्योंकि उसमें कोई फीचर ही नहीं थे। तो जब मैंने सोचा कि चौबीस लाख लगा ही रहा हूँ तो गाड़ी ऐसी लो जो कि बिल्कुल टॉप मॉडल हो, जिस पे बाहर से कुछ भी नहीं कराना पड़े। और प्री फेसलिफ्ट जो था हमारा, ये जो फेसलिफ्ट से पहले वाली जो ये गाड़ी थी वो बहुत सही रही। और डिसीजन एक वजह से और लिया था कि टाटा ने जो है अपनी ईवी को पहले शोकेस कर दिया था, आपको याद होगा, ठीक है, ऑटो एक्सपो में Harrier ईवी दिख रही थी, तो वहाँ पर जो सिंगल लाइट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, इस वजह से भी जो है एक रीज़न ये भी था कि पहले ही गाड़ी ले ली। तो दोनों रीज़न बहुत सही रहे। एक तो लुक वाइज जो है मुझे ये वाला ज़्यादा पसंद रहता है जो अभी Harrier का सेटअप है, तो वो भी मेरे लिए बेटर रहा और पैसे भी बच गए। एक चीज़ को मिस करा जो कि स्टीयरिंग है, ठीक है, बट ऐसा नहीं है कि मैनेज नहीं किया जा सकता है। तो फिर गाइज I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep blessed, bye bye.